हेलो फ्रेंड्स, केयर ऑल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से Microderm cream के बारे में बात करने वाले हैं। जानेंगे कि यह किस तरह का क्रीम है और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसे कैसे यूज में लेना है। अगर इस क्रीम के बारे में आपको अच्छे से जानकारी लेनी है तो आप मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको इस क्रीम के बारे में अच्छे से जानकारी मिल सके। तो वीडियो शुरू करने से पहले
स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल क्योर ऑल और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यही है Microderm cream और ये देखने में बिल्कुल ठीक इसी तरह का लगता है। और यह 15 ग्राम का यह ट्यूब है, इसमें 15 ग्राम क्रीम मौजूद हैं। अगर इस क्रीम के बारे में बात करें तो इसमें ओफ्लोक्सासिन और ornidazole, terbinafine hydrochloride, clobetasol propionate cream मौजूद हैं। तो इस क्रीम में बहुत सारे कंपोजिशन डाले गए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले हम फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। Microderm cream का प्रयोग बहुत से बीमारियों में यूज किया जाता है, जैसे त्वचा संक्रमण बीमारी, फफूंदिया संक्रमण या मूत्र मार्ग में संक्रमण, त्वचा के संक्रमण में या श्वसन पथ के संक्रमण में या नरम ऊतक संबंधित संक्रमण में या मूत्र मार्ग संबंधित सूजाक में या ग्रीवा सूजाक में या अमीबा संक्रमण में। तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसा कि मैंने आपको बतलाया। सबसे ज़्यादा लोग इस मेडिसिन का यूज त्वचा संक्रमण या फफूंदी संक्रमण में किया करते हैं। अगर या आपके पास किसी तरह का या प्रॉब्लम हो तो आप इस क्रीम के अंदर से क्रीम को निकाल लें और ठीक उसी जगह पे मालिश कर लें सुबह शाम दो दो बार, तो आपको उससे आराम देखने को मिलेगा। यह बहुत ही कारगर मेडिसिन है, खासकर त्वचा के लिए। या त्वचा पर जाते ही यह अपना असर दिखाना शुरू कर देती है, इसलिए इसका डिमांड बाज़ारों में बहुत तेज़ी से है। लेकिन इस मेडिसिन को यूज करने से पहले आपको कुछ सावधानियां बरतनी है।
तो क्या है उसके बारे में बात करते हैं। इस दवा का प्रयोग करने से पहले आप अपने चिकित्सक को अपनी वर्तमान दवाओं में, जैसे कि आप जो भी मेडिसिन यूज कर रहे हैं या जो भी सप्लीमेंट आप ले रहे हैं, तो उस चीज़ के बारे में आप अपने चिकित्सक को ज़रूर बताएं। उसके बाद ही आप इस मेडिसिन को यूज में ले सकते हैं। कुछ स्वास्थ्य परिस्थितियाँ आपको दवा के दुष्प्रभावों के प्रति संवेदनशीलता बना सकती है। अपने चिकित्सक के निर्देशों के अनुसार दवा का सेवन करें या उत्पाद पर प्रिंट किए गए निर्देशकों का पालन जरूर करें, क्योंकि खुराक आपकी स्थिति पर आधारित होती है। यदि आपकी स्थिति में कोई सुधार नहीं होता है या यदि आपकी हालत ज़्यादा ख़राब हो जाती है तो अपने चिकित्सक को ज़रूर बताएं। महत्वपूर्ण परामर्श बिंदुओं के बारे में मैं आपको बता देता हूं कि किन किन चीज़ों में आप इसे सावधानी बरत सकते हैं। पहला है क्यूटी के बढ़ाव के जोखिम वाले रोगों में। दूसरा, चेहरे में आप इस क्रीम को यूज ना करें तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। तीसरा है मुंह संबंधित बीमारियों, अगर मुंह से संबंधित आपकी कोई बीमारियां हैं तो इस स्थिति में आप इस मेडिसिन का यूज ना करें। चौथा है मौखिक रूप से निगलने पर हानिकारक हो सकता है। अगर आप इस मेडिसिन को किसी कारणवश आपके इंटरनली पार्ट्स में चली जाती है तो आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है। पांचवा, इस दवा को मुंह से ना लें। इस दवा को खुले घाव, सूखी या जली वाली त्वचा पर इस्तेमाल करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श जरूर लें। Microderm cream को लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धो लें। इलाज करे जाने वाले क्षेत्र को साफ करके सुखा लें। Microderm cream के इस्तेमाल के बाद इलाज क्षेत्र को ना धोएं। अत्यधिक मात्रा में इस्तेमाल करने से पाइलिंग हो सकता है। पाइलिंग रोकने के लिए एक पतली परत या कम मात्रा में दवा का प्रयोग करें या इस दवा को आँख, मुंह या नाक में ना घुसने दें। यह सब जो मैं आपको बातें बतलाया, इन सभी बातों का आप ज़रूर पालन करें तो आप इस क्रीम के सावधानियों से बच सकते हैं। Microderm cream 12 साल की उम्र से कम बच्चे को ना यूज में लेने दें, क्योंकि उनके लिए हानिकारक साबित हो सकता है, क्योंकि यह एक बहुत ही पावरफुल क्रीम है, इसे हल्के में ना लें। तो चलिए अब हम इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं। Microderm cream के क्या-क्या कंपोजिशन हैं। Terbinafine topical one percent, clobetasol topical zero point zero five percent, ofloxacin topical zero point seven five percent, ornidazole topical two percent. इसमें बहुत तरह के कंपोजिशन यूज कर कर एक बहुत ही बेहतरीन क्रीम तैयार किया गया है, जो कि त्वचा संबंधित बीमारियों में यह बहुत ही कारगर है। अगर इस क्रीम के एक्सपायरी डेट के बारे में बात करें तो यह क्रीम का एक्सपायरी डेट 24 मंथ है। आप इस क्रीम को दो साल के अंदर तक आप यूज में ले सकते हैं। तो चलिए अब हम Microderm cream को खोल कर दिखा देते हैं कि इसके अंदर किस तरह के क्रीम मौजूद होते हैं।
तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ठीक इसी तरह का क्रीम Microderm cream के अंदर मौजूद होते हैं। और आपको जो भी इन्फेक्टेड पार्ट्स है तो आपको ठीक इसी तरह से आपको क्रीम निकाल लेना है और इन्फेक्टेड पार्ट्स पे आपको ठीक से मालिश कर लेना है। आपको मालिश करने के बाद तीन से चार दिन में आपको फ़र्क पता चल जाएगा कि इसके क्या फ़ायदे हैं और यह कैसे काम करता है। तो फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो के माध्यम से Microderm cream के बारे में पूरी जानकारी देने का प्रयास किया हूँ। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि मैं इसी तरह से हेल्थ से रिलेटेड वीडियो बहुत सारे लाता हूँ।